दोस्तों, रेलवे में Waiting Ticket को लेकर के एक राहत मिली है। यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है कि जल्द ही तय हो सकती है कि हर ट्रेन में न्यूनतम वेटिंग टिकटों की संख्या, जिससे कि भीड़ पर नियंत्रण लगाया जा सके। दोस्तों, आपको बता दें कि गोरखपुर की जोन की तरफ खास करके प्रमुख ट्रेनों के आरक्षित कोच में सीट के लिए मची मारामारी के बीच राहत की बड़ी खबर है। ऐसा बताया जा रहा है कि ट्रेनों में जल्द ही एसी थर्ड व स्लीपर के कुछ कोच को इकोनॉमिक क्लास में बदल दिया जाएगा। एसी थर्ड व स्लीपर के एक कोच में बहत्तर बर्थ होते हैं, जबकि एसी थर्ड में अस्सी बर्थ होते हैं। ऐसे में सरकार का ऐसा मानना है कि जो यात्री हैं उनको आठ अतिरिक्त सीटें जो है कि मिलेंगी। इससे Waiting Ticket वालों की संख्या कंफर्म में बदल जाएगी, तो ऐसा मानना सरकार का है। वहीं पर ऐसा बताया जा रहा है कि लगभग पचपन ट्रेनों में बदल गई है जो कि रेक की संरचना, जो उसमें रेक होता है उसकी संरचना को कुछ अलग ढंग से इन्होंने बदल दिया है। ऐसा कहा जा रहा है कि इनसे कई एसी थर्ड की जगह सेकेंड क्लास, तो किसी में सेकेंड क्लास की जगह इकोनॉमिक क्लास बना दिए गए हैं और कुछ में जिसमें परिवर्तन नहीं हुआ है उसमें अक्टूबर नवंबर से परिवर्तन लागू हो जाएगा। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस प्रकार के जो भी अपडेट्स आ रहे हैं आप तक पहुंच पा रहे होंगे। चूँकि अब जो नया नियम लग गया है उसमें जो वेटिंग वाले हैं वो स्लीपर बोगी में यात्रा नहीं कर सकते हैं। पहले क्या होता था, अचानक कहीं जाना है तो स्लीपर का टिकट लेके फैमिली के साथ जाना है तो आप वेटिंग में घुस जाते थे, वेटिंग का टिकट लेकर के सॉरी स्लीपर में चले जाते थे और वहाँ से आप यात्रा कर पाते थे। लेकिन अब आप स्लीपर में नहीं घुस सकते हैं। ऐसे में यदि आपको इमरजेंसी में कहीं यात्रा करनी है तो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। उम्मीद करते हैं कि आपको यह जानकारी समझ में आएगी। इस चैनल पर तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।